Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग सीटेट पेपर टू के लिए जो हमारी बायोलॉजी की क्लास है उसका थर्ड पार्ट कंप्लीट करेंगे, जिसमें से हम लोग पढ़ेंगे कोशिका के बारे में। और जो संपूर्ण साइंस है जो सीटेट में आती है उसकी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी और डेली आपको एक क्लास मिलेगी, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, पहला पॉइंट बताया गया है। अब यहाँ पे चैप्टर जो हमारा क्या है, कोशिका। अब यहाँ पे दिया गया हेडिंग कोशिका की संरचना एवं कार्य। जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका क्या है? जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका है। कोशिका जीवन की संरचनात्मक इकाई है। कोशिका क्या जीवन की संरचनात्मक इकाई है या फिर कार्यात्मक इकाई है? ये ये भी लिख लीजिए। कोशिका क्या है? जीवन की कार्यात्मक इकाई है। कोशिका जीवन की संरचनात्मक इकाई है। कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। उसके बाद यहाँ पे बात की जाए तो जो कोशिका होती है, कोशिका में क्या होता है, जैसे कि एक ये देखो दिखाया जा रहा है एक बिंदु आपको, उसके बाद कई कोशिका से मिलकर क्या बनते हैं, ऊतक बनते हैं। और जब ज़्यादा मात्रा में जो ऊतक मिल जाते हैं जब, तो क्या बनते हैं, ऑर्गन बनते हैं। जब ऑर्गन मिल जाते हैं तब उन क्या बनते हैं, अंग बनते हैं। और अंग अंग इस तरह मिल, इस प्रकार मिलकर अंगों से मिलकर क्या बनता है, शरीर बनता है। कोशिका क्या है, जीवन की कार्यात्मक इकाई, ये पहले ही आपको बता दिया हमने। अब बात की जाए यहाँ पे कोशिका की खोज के बारे में। अब यहाँ पे दिया गया है कोशिका की खोज। तो कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। कब की थी? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। और यहाँ पे बताया गया कार्क पेड़ की छाल। तो कार्क जो था, तो कार्क क्या था, एक प्रकार के पेड़, पेड़ की छाल थी, उसी में से इन्होंने माइक्रोस्कोप के माध्यम से देखा था और उनको किस प्रकार की संरचना दिखाई दी थी, वह संरचना इनको दिखाई दी, दिखाई पड़ी थी मधुमक्खी के समान छत्ता के आकार की, मधुमक्खी के समान छत्ता के आकार की। और उसका इन्होंने नाम दिया था सेला। क्या नाम दिया था? सेला, जो ये लैटिन शब्द था जिसका मतलब होता है लिटिल रूम, छोटा कमरा। उसके बाद ये कोशिका कैसी थी? तो ये मृत कोशिका थी। कैसी कोशिकाएं थी ये? मृत कोशिका थी, जिसकी खोज की थी रॉबर्ट हुक ने। उसके बाद बात की जाए, रॉबर्ट हुक, हुक ने जो है सोलह पैंसठ में खोज की थी। उसके बाद इनके नौ साल बाद सोलह चौहत्तर में एवी लीवन हॉक ने तालाब के पानी में जीवाणु कोशिका की खोज की। किसकी खोज की? जीवाणु कोशिका की। ये एक माइक्रोसॉफ्ट जो माइक्रोस्कोप डिजाइनर थे और अच्छे माइक्रोस्कोप की सहायता से क्या किया, तालाब के पानी में इन्होंने जीवाणु की कोशिका की, जीवाणु की कोशिका की खोज की, जो क्या थी ये जीवित कोशिका थी। मृत कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। और जीवाणु कोशिका की खोज किसने की थी? एवी लीवन हॉक ने, एवी लीवन हॉक।
अब बात की जाए यहाँ पे कोशिका सिद्धांत की, तो कोशिका सिद्धांत दो मनो जो दो साइंटिस्ट थे उन्होंने दिया, जैसे कि सेल्डन और कौन थे, स्वान। तो सेल्डन ने बताया सभी पादप कोशिका से मिलकर बने होते हैं, सभी पादप जो होते हैं कोशिका से मिलकर बने होते हैं। और स्वान ने बताया कि सभी जीव जो है वह कोशिका से मिलकर बने होते हैं। अब जैसा कि यहाँ पे अपवाद दिया गया है, जैसे कि जो विषाणु वायरस जो होता है उसमें क्या होता है, सेल नहीं पाई जाती, कोशिकाएं नहीं पाई जाती हैं। ये क्या होते हैं, अकोशिकीय होते हैं। शरीर के बाहर ये निर्जीव रहते हैं, शरीर के अंदर ही जैसे आ जाते हैं तो सजीव हो जाते हैं। और क्या होता है, इनका कोशिका पर नियंत्रण होता है, अपनी जैसी प्रतिलिपि तैयार करते हैं। जैसे कि शरीर के अंदर से आते हैं तो कोशिका पर इनका नियंत्रण हो जाता है और अपनी जैसी प्रतिलिपि तैयार करना स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे वायरस के बारे में एक पॉइंट बताया गया है, सजीव तथा निर्जीव के बीच की जो कड़ी होती है वो किसे कहते हैं, वह वायरस को कहा जाता है। वायरस को सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब ये शरीर के बाहर होते हैं तो निर्जीव होते हैं और शरीर के अंदर जैसे ही आ जाते हैं तो सजीव हो जाते हैं। सभी जीव कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। क्या होते हैं, सभी जीव कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। अब देखो यहाँ पे बात की जाए सेल थ्योरी की, जैसे कि स्लाइडन जो थे और स्वान थे, तो स्लाइडन ने बताया था कि सभी पादप जो होते हैं वो कोशिका से मिलकर बने होते हैं, और स्वान ने क्या बताया कि जो सभी जीव होते हैं इनमें से कोशिका भी पाई, कोशिका पाई जाती है। लेकिन इन्होंने केवल खोज की कि मतलब इनके अंदर कोशिका पाई जाती है, लेकिन इन लोगों ने यह नहीं बता पाया था कि कोशिका का जो है निर्माण कैसे होता है। तो फाइनल शेप जो है ये किसने बताया, रुडोल्फ विर्चो ने। किसने, रुडोल्फ विर्चो ने। नई कोशिका की उत्पत्ति पुरानी कोशिका के विभाजन से होता है। जैसे कि यहाँ पे कोशिका है तो इसका विभाजन जब दो पार्ट में हुआ तो ये कोशिका बन जाएंगी, फिर ये इनका जब विभाजन होगा तो फिर कोशिकाएं बन जाएंगी, इनका जब विभाजन हो जाएगा तो फिर कोशिका बन जाएंगी। देखो जैसे ये कोशिका है, इसके विभाजन से दो नई कोशिकाएं बनी, ये तो क्या हो जाएगा, जैसे कि ये वाली कहलाएगी मदर जो है सेल, और ये दोनों वाली क्या कहलाएंगी, डॉटर सेल कहलाएंगी। फिर इनसे जब कोशिकाएं बनेंगी तो ये वाली जो है क्या कहलाएंगी, डॉटर सेल कहलाएंगी, और ये वाली क्या है, मदर सेल। तो मतलब जिन कोशिकाओं से विखंडन से जब नई कोशिका जो बनती है तो वह मदर सेल कहलाती है, और जो नई कोशिकाएं बनती हैं उनको क्या कहते हैं, उनको डॉटर सेल कहा जाता है। अब बात की जाए कोशिका के भाग के, कोशिका कितने भाग जैसे होते हैं, तो मुख्य रूप से तीन भाग जैसे होते हैं। बाहरी आवरण हो गया, कोशिका द्रव्य हो गया और न्यूक्लियस हो गया। क्या हो गया, न्यूक्लियस हो गया। न्यूक्लियस अर्थात केंद्रक जिसको कहते हैं। अब देखो यहाँ पे बाहरी आवरण में क्या क्या होता है, कोशिका झिल्ली होती है और कोशिका भित्ति होती है। कोशिका द्रव्य में क्या होता है, कोशिका द्रव के अंदर कोशिकांग होता है, ठीक है। उसके बाद न्यूक्लियस में क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल अर्थात आनुवांशिक पदार्थ पाए जाते हैं।
अब पहले यहाँ पे हेडिंग जो है कोशिका झिल्ली। जंतु कोशिका की सबसे बड़ी बाहरी आवरण है यह। यह पतली संरचना लचीली तथा सजीव होती है। यह चयनात्मक पारगम्य होती है। अब चयनात्मक पारगम्य से तात्पर्य होता है कि कौन से पदार्थों को अंदर आने देना है, कौन से पदार्थों को अंदर आने नहीं देना। जैसे कि एक ये क्या है, जैसे कि ये है तो क्या है ये, जैसे कि कोशिका झिल्ली है। तो चयनात्मक पारगम्य से तात्पर्य यह है कि जो इसके अंदर मतलब कौन से पदार्थ आने चाहिए, कौन से पदार्थ नहीं आने चाहिए। तो क्या होती है, चयनात्मक पारगम्य होती है। कोशिका के अंदर अंगों को बांधे रखती है, कोशिका के अंदर अंगों को बांधे रखती है। और जो रासायनिक संगठन होता है वह किससे बनता है, लिपिड्स प्लस प्रोटीन से मिलकर बना होता है। रासायनिक संगठन लिपिड्स प्लस प्रोटीन से मिलकर बना होता है। अब बात की जाए कोशिका भित्ति की। अब यहाँ पे कोशिका भित्ति की बात की जाए तो यह केवल पादप कोशिका में मौजूद होती है। किसमें मौजूद होती है? पादप कोशिका में मौजूद होती है। और उनके साथ साथ पादप कोशिका के साथ साथ यह शैवाल, कवक और बैक्टीरिया जीवाणुओं में मौजूद होती है जो कोशिका भित्ति होती है। अब जैसा कि यहाँ पे बताया गया है रासायनिक संगठन के बारे में, जैसे कि जो पादप कोशिका होती है वह सेलुलोज से बनी होती है, शैवाल जो है वह भी सेलुलोज से बनी होती है, शैवाल कोशिका। कवक जो है वह काइटिन से बने होते हैं, जीवाणु कोशिका जो है वह पेप्टी गोगला कौन से बने होते हैं। ये निर्जीव और पूर्ण पारगम्य होती है। ये क्या होती है? निर्जीव और पूर्ण पारगम्य होती है। उसके बाद अगला पॉइंट है, यह रिजिड स्ट्रक्चर अर्थात दृढ़ संरचना होती है। उसके बाद बताया गया है कोशिका भित्ति एक दृढ़ संरचना है। कोशिका भित्ति क्या एक दृढ़ संरचना है जो पादप कोशिका को दृढ़ता प्रदान करता है और ये निश्चित आकार प्रदान करती हैं। तो हमारा जो कोशिका चैप्टर से कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।